लेटेस्ट अपडेट्स के लिए जुड़े रहें हमसे। सब्सक्राइब करें और सारी अपडेट अपने मोबाइल पर पाने के लिए ये बेल का बटन जरूर प्रेस करें।
नमस्कार, मैं मुमताज रवि, India Live News में आप सभी का स्वागत है। नजर डालते हैं आज के कुछ प्रमुख समाचारों पर।
बोईसर MIDC के प्लॉट क्रमांक डब्ल्यू सत्तासी में लगी भीषण आग, जिसमें तीन लोग बुरी तरह घायल हो गए। ये हादसा 3 जुलाई को हुआ। आग की वजह पुलिस के मुताबिक शॉर्ट सर्किट बताई जा रही है, पर सूत्रों के हवाले ये इसका बड़ा कारण नापता केमिकल है। ये नापता केमिकल से कालाबाजारी करने वाले अवैध तरीके से और भी केमिकल मिलाकर पेट्रोल बनाते हैं और नापता केमिकल प्रदेश में बंद है। ये लोग गुजरात से नापता केमिकल लाकर पूर्ण रूप से अवैध कारोबार करते हैं। यहाँ आसपास कई ऐसे गोडाउन हैं जिसमें अवैध तरीके से कई खतरनाक प्रकार के केमिकल बायो-डीजल को रखा जाता है। यही वो कारण है जिस वजह से आग लगी है। सूत्रों के अनुसार ये सारे अवैध धंधे तेल के काले धंधे के बेताज बादशाह अनिल तिवारी का है। आग में झुलसे तीन लोगों को उपचार के लिए मुंबई के अस्पताल में भर्ती कराया गया है। आग में झुलसे लोगों के नाम फुरकान, अशफाक और गुप्ता बताया जा रहा है। अनिल तिवारी नामक शख्स अपने सारे अवैध धंधे और गोडाउन को अपनी पत्नी ममता अनिल तिवारी के नाम पर रखता है। इसका इतना खौफ है कि कोई भी कार्रवाई करने के लिए कतराता है, जिसका फायदा ये खूब उठाता है। यहाँ तक कि ये पाइपलाइन का माल खरीदने से गुरेज नहीं करता। बोईसर पुलिस थाने के वरिष्ठ पुलिस अधिकारी विश्वास कस्बे कहीं ना कहीं अनिल तिवारी के बचाव में है, इसलिए अब तक कोई भी गिरफ्तारी नहीं हो पाई है। कई न्यूज़ चैनल के माध्यम से और कई पत्रकार द्वारा इस अवैध कालाबाजारी की शिकायत स्थानिक पुलिस को दी थी, फिर भी यहाँ के अधिकारियों ने कोई भी कार्रवाई नहीं की और ना ही इस अवैध धंधे को बंद कराया। यहाँ तक कि पालघर के एसपी ऑफिस पर भी शिकायत करने पर कोई असर नहीं हुआ। इसका कारण है कि यहाँ के पुलिस अधिकारी भी अनिल तिवारी का बचाव करते आ रहे हैं और इसी वजह से ये बड़ा हादसा हुआ। इसका कौन जिम्मेदार है, ये एक बड़ा प्रश्न है। 3 जुलाई को हादसा होने के बाद FIR 9 जुलाई को लिया गया। FIR करने में इतनी देरी क्यों हुई, इसका जवाब पुलिस के पास भी नहीं है और ये साफ दर्शाता है पुलिस की नाकामियों को। क्या पुलिस 6 दिन तक सोई हुई थी या सबूतों के साथ खिलवाड़ किया गया?
अनिल तिवारी के बचाव में पुलिस की अहम भूमिका सामने आ रही है, जिस वजह से गिरफ्तारी नहीं हो पाई। FIR में तीन नाम दर्ज है, पहला अनिल तिवारी, दूसरा ममता तिवारी और तीसरा आशीष वर्मा। कालाबाजारी कर रहे अनिल तिवारी की पत्नी ममता तिवारी के नाम पर यह गोडाउन बताया जा रहा है। अनिल तिवारी के पास बायोडीजल का लाइसेंस भी नहीं है और ये एक ही लाइसेंस पर सारे अवैध कारोबार करता है। ये आज तेल के काले धंधे का बेताज बादशाह बना हुआ है और इसने इसी काले धंधे से काफ़ी प्रॉपर्टी खरीदी हुई है। इसका पालघर, थाने और नवी मुंबई में भी अवैध कारोबार है। हमारी शासन प्रशासन से एक ही मांग है कि ऐसे अवैध धंधों को जल्द से जल्द बंद किया जाए और इन्हें सहायता कर रहे अधिकारियों पर भी कार्रवाई की जाए। मुंबई से मुमताज़ जवेरी की report, India live news, Mumbai.
India live news में खबरों का सफरनामा करते हैं समाप्त। मुमताज जवेरी को दीजिए इजाजत, लेकिन आपसे चलते चलते गुजारिश विनती अनुरोध, अगर आपके इलाके में कोई घटना घटित हुई है या आपके पास कोई समस्या है तो स्क्रीन पर दिखाए हुए नंबर पर आप हमें संपर्क कर सकते हैं। आप हमें ईमेल भी कर सकते हैं India live news channel at the rate Gmail dot com पर, या आप हमारी वेबसाइट पर भी लॉगिन कर सकते हैं W W W dot India live news dot co dot in पर। नमस्कार।